नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं yourgrowth चैनल पर। आज का एक बॉम्ब क्वेश्चन लेकर के लिए आप लेकर के आपके साथ आया हूं। दोस्तों, इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस की तैयारी है, लेकिन कई सारे क्वेश्चन हमें बिल्कुल मतलब हमारे पैरों तले ज़मीन खिसकाने वाले होते हैं। आज का क्वेश्चन भी कुछ इस तरीके से क्वेश्चन है, tell me one thing about yourself you wouldn't want me to know. आप कुछ ऐसी चीज़ मुझे बताइए जो कि आप नहीं चाहते हैं मैं जानूं। अब भाई साहब, नहीं चाहता हूं तो फिर क्यों ही बताऊं। देखिए, पहली चीज़, इंटरव्यूअर ने आपको फंसा दिया और वो ये देखेगा ज़रूर कि अब आप इस सिचुएशन से कैसे निकलते हैं। कोई एक ऐसी चीज़ जो आप चाहते हैं कि वो ना जाने और वो आपसे पूछ ली जाए तो आप क्या करेंगे। यहाँ पर आपकी communication skills जो है वो शो होती है। तो कोशिश कीजिएगा अपने आंसर को तैयार अच्छे तरीके से करें। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आंसर देने के लिए पहले तो आपको क्वेश्चन के बारे में समझाऊंगा, क्वेश्चन के डेप्थ समझाऊंगा, क्यों पूछा जा रहा है वो बताऊंगा, फिर आंसर देते समय क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड करनी है, क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी है, क्या-क्या नहीं बोलना है वो भी बताऊंगा, और साथ ही साथ एक सैम्पल आंसर भी दूंगा ताकि आपको एक आइडिया लग सके कि कैसे आंसर आपके लिए सही है, ताकि आप अपना एक आंसर बना सकें। तो चलिए हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन के पर्पस की तरफ। पहली चीज़ दोस्तों ये है कि वो आपकी communication skills चेक करना चाहते हैं, जैसा मैंने आपको बताया। ऐसी सिचुएशन जब कुछ बोलने के लिए बचा ना हो या फिर आप कुछ बोलना ना चाहते हो, ऐसी सिचुएशन में भी आपको, आपको अगर काम दे दिया गया बोलने का तो आप कैसे हैंडल करेंगे। ये क्वेश्चन है ही कि आप सिचुएशन हैंडल कर रहे हैं, तो आपकी सिचुएशन हैंडलिंग भी शो होती। तो वो चीज़ ध्यान में रखें, इस क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। You have to answer, you have to respond for this question. तो आपको यहाँ पर बोलना ही है कुछ ना। दूसरी चीज़ जो है वो नज़र आएगी, ऐसा कुछ आप यहाँ पर बता रहे होंगे या फिर कुछ ऐसी बातें आपके बारे में इंटरव्यूअर को पता चल जाएगी जिसने आपकी लाइफ को चेंज किया है। अब वो कैसे? यार आप नहीं चाहते हैं जानना, लेकिन फिर भी आ, आप मतलब नहीं चाहते हैं बताना, फिर भी आप बता रहे हैं। हो सकता है आप पॉइंट बिल्कुल शब्द सा इस क्वेश्चन को लेकर जाते हैं और कुछ ऐसी चीज़ बता दें जिसकी वजह से आपकी लाइफ चेंज हुई है। बहुत सारे ऐसे किस्से होते हैं जहाँ पर आपको बहुत बड़ी सीख मिल जाती है, कोई सबक मिल जाता है, आप वो यहाँ पर शेयर करते हैं और इंटरव्यूअर को आपके बारे में ज़्यादा जानने की, ज़्यादा जान पाता है इंटरव्यूअर आपको। तो ये क्वेश्चन जो है एक बॉम्ब क्वेश्चन की तरह आपके ऊपर पड़ता है और आप यहाँ पर जो भी बताते हैं इंटरव्यूअर उससे आपकी पर्सनालिटी के बारे में जानकारी लगा लेता है। दूसरी चीज़ जो यहाँ पर पता चलती है दोस्तों, वो आपकी adaptability पता चलती है कुछ भी चीज़ सीखने की। आप कितने जल्दी सीखते हैं, आप कैसे डेवलप करते हैं अपने आप को, और कितने ज़्यादा फ्लेक्सिबल हैं। अभी तक आप नहीं चाहते थे कि हम जाने, लेकिन अब आप बता रहे हैं, इसका मतलब आप फ्लेक्सिबल हैं, आप थोड़े से कि हाँ बताई भी जा सकती है, नहीं भी बताई जा सकती है, ऐसा कुछ उन्हें पता चलता है। तो वो ये क्वेश्चन आपके लिए फेंकते हैं। मेनली आपकी कम्युनिकेशन स्किल, प्रॉब्लम सॉल्विंग या सिचुएशन हैंडलिंग आपसे जानी जा रही है। आंसर देते समय किन बातों का ख्याल रखना है उनकी बात करते हैं। अपने आंसर को शुरू करेंगे तो इस तरीके से कीजिए कि कोई ऐसी सिचुएशन बताइए, कोई ऐसी प्रॉब्लम बताइए, कोई ऐसा समय बताइए जो आपके लिए टफ रहा था आपके पुराने काम में या आपके पुराने कॉलेज में। कोई ऐसी प्रॉब्लम जिसको आपने फेस किया था, जिससे उभर कर आप आए थे, जिसने आपको काफ़ी बड़ा सबक दिया था। ठीक है, देखिए एक प्रकार से कई लोग इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं कि ये तो यार टेंशन भरा क्वेश्चन हो गया, कैसे बताएं, और कई लोग इसको एक अपॉर्चुनिटी समझ सकते हैं कि अपने बारे में ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करें। इवन आप ऐसे भी बता सकते हैं आखिरी में कि यार ये चीज़ मैं बताना नहीं चाहता था, फिर भी क्योंकि आपने पूछा तो आपको बता रहा हूँ कि मैं कैसे उस सिचुएशन में हीरो बना था। कई बार ये भी होता है कि हमने एक प्रॉब्लम झेली और हम उसमें फेलियर हो गए, हमने कुछ सबक सीखा और हम शेयर नहीं करना चाहते हैं, लेकिन वो चीज़ यहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी के तौर पर मिलती है। आप चाहें तो उसको अपॉर्चुनिटी बनाएं, उस प्रॉब्लम को बताएं और आपने कैसे सबक लिया, क्या आपकी गलती रही, क्या आपकी मिस्टेक्स रही, वो यहाँ पर शेयर करें ताकि उन्हें पता चले कि आपने जो है कुछ नया सीखा है। आप सीखने के लिए आपकी जो adaptability है वो अच्छी है, आप चीज़ों को अडेप्ट करते हैं कि भाई हाँ, आप, आप एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ आपसे गलती हुई है और आप फ्लेक्सिबल हैं। कई सारे लोग जो हैं अपने ईगो पर ले लेते हैं, वो चीज़ें शेयर नहीं करना चाहते हैं और कई बार प्रॉब्लम आती है और अगर नहीं वो फेल भी हो गए तो भी अपनी गलती जो एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। तो ये आपके आंसर में अगर इंक्लूड होता है कि आपने प्रॉब्लम फेस करी, सबक लिया, तो ये आपको बताता है कि आपने एक्सेप्ट किया है, आप आगे बढ़े हैं, आप ग्रो किए हैं। ज़रूरत से ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल शॉर्ट में अपना आंसर निपटाएं। हाँ भाई चालीस पचास अस्सी शब्द ज़रूर बोलें, लेकिन शॉर्ट में निपटाएं। ज़रूरत से ज़्यादा एक्सप्लेन ना करें, सिर्फ एक सिचुएशन समझा दें, उसको आप एक्सप्लेन कर रहे हैं वो समझा दें। दोस्तों अगर कोई प्रॉब्लम फेस करी है, आपसे कोई मिस्टेक हुई है, तो वो यहाँ पर नोट ज़रूर करेंगे, बताएंगे ज़रूर, लेकिन ध्यान में रहे कि आपका रिएक्शन भी आप उस चीज़ पर बताएं। आपसे गलती हुई, आपने वो प्रॉब्लम फेस करी, आपने फिर गलती करी, आप वहाँ पर फेल हुए, लेकिन रिएक्शन क्या हुआ, आप क्या सीखे, आप कैसे आगे बढ़े, उस चीज़ को कैसे आपने एक पॉजिटिव एंड पे मोड़ा, वो आप यहाँ पर ज़रूर बताएंगे। और अपना सबक जो है, अपना जो लेसन आपने सीखा है उसको यहाँ पर शेयर करेंगे, ताकि उन्हें ये भी पता चले कि आप जो है एक्सेप्ट करने वाले इंसान हैं और आगे बढ़ने वाले इंसान हैं। आप सीखने के लिए हमेशा तत्पर हैं, आप नई नई चीज़ें सीखते हैं, सिचुएशन से सीखते हैं, प्रॉब्लम से सीखते हैं, और आपको ये चीज़ पता है कि आप अगर किसी फील्ड पे आप किसी चीज़ पर काम कर रहे हैं, या तो सक्सेसफुल होते हैं या तो आप सीखते हैं, हार वाली चीज़ आपके मन में नहीं है, ताकि फ्यूचर में कभी ऐसी सिचुएशन आए जब आप फंस जाते हैं तो आप इतना तो उन्हें एक श्योरिटी देते हैं कि आप कुछ ना कुछ अच्छा करके ही निकलेंगे। ध्यान रहे कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी चीज़ आप आंसर में बोल रहे हैं उसके लिए आपसे और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो उसके लिए आप तैयार हैं। तो ज़रूरी इसलिए इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हैं ना कि तैयारी हो जाए, जब interview के लिए जाए तो कोई परेशानी नहीं। तो बस मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ और क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। जो भी आप सिचुएशन बता रहे हैं, प्रॉब्लम के बारे में बता रहे हैं, कहानी बता रहे हैं, स्टोरी थोड़ी सी शेयर कर रहे हैं, याद रखें कि उससे रिलेटेड और क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो उसके लिए भी आप तैयार रहेंगे। जिससे क्या होगा कि जब आप हाजिर जवाब रहेंगे, आप तैयार हैं, वो उन्हें दिखाई देगा, तो वो कहीं ना कहीं कन्विंस होंगे आपको ये जवाब देने के लिए कि आपकी भाई सिचुएशन हैंडलिंग भी अच्छी रही है, कम्युनिकेशन भी अच्छा रहा है, आपने ये सिचुएशन भी हैंडल करी थी और जो स्टोरी बता रहे हैं उसमें भी आपने सिचुएशन काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल करी थी। चलिए एक सैम्पल आंसर लेते हैं, इसके अकॉर्डिंग जानेंगे कि आंसर किस तरीके का हो सकता है। तो आंसर कुछ इस प्रकार है। Speaking honestly, I do not think there is anything I'd prefer you to know about me, as long as we discuss professional matters. Just like everyone else, I made some mistakes in my professional career and I have my share of strengths and weaknesses like any other employee. तो आप यहाँ पर देखिए, पहले तो आपने बोल दिया, नेगेटिव नहीं बोला कि ऐसा कोई बात नहीं है कि यार मैं बता ही नहीं सकता, लेकिन हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है, ऐसा कुछ चीज़ बची नहीं है कि मैं आपको ना बताना चाहूँ, लेकिन फिर भी ये ज़रूर एक्सेप्ट करता हूँ कि हर एक इंसान की या मेरी भी स्ट्रेंथ्स और वीकनेस है हर एक एम्प्लॉय की तरह। मैंने भी अपने प्रोफेशनल करियर में कुछ मिस्टेक्स करी हैं। आगे, I can admit these things and I believe that I learn from my mistakes. No need to hide anything from anyone. Certainly there are some things I did in my personal life and I am not very proud of, and if you knew about them you might change your opinion about me, but honestly I see no reason to discuss them in the job interview. आपने यहाँ पर एक क्लू छोड़ा कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने पर्सनल लाइफ में ख-, ख-, ख़राब करी हैं, जिनके बारे में शायद आ-, आप जानेंगे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा मेरे बारे में, लेकिन यकीन कीजिए उन सबको जानने से कोई मतलब नहीं है, वो प्रोफेशनल बातों में नहीं आते हैं, वो थोड़ी प्राइवेट हो जाती है। तो आप कहीं ना कहीं उन्हें उन क्वेश्चन से दूर भी रखते हैं जो आप नहीं बताना चाहते हैं। पॉसिबिलिटीज़ है कि वो क्वेश्चन पूछे, लेकिन वो क्वेश्चन का आंसर देना भी उतना ज़रूरी नहीं हो जाएगा। सो, इस तरीके का आंसर दीजिए जिसमें, जैसे मैंने आपको बताया, आपने आंसर को थोड़ा तोड़िए मरोड़िए, इस, इसके अनुसार बनाइए, इसके अकॉर्डिंग बनाइए, इससे एक रेफरेंस लीजिए। बाकी पॉइंट्स जो इसके अंदर भी है वो भी मैंने एम्फसाइज किए हैं, आपको बताए हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक तो कर ही देना है, और कमेंट सेक्शन में अगर अभी भी आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो पूछिए, मैं वहाँ पर आंसर दूंगा।